हेलो फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग यूपी की सभी भर्तियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक एक जिला एक उत्पाद के तहत जिले व उनके विशिष्ट उत्पाद को देखेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके यूपी लेवल के सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप यूपी के छोटे से छोटे एग्जाम से लेकर बड़े से बड़े एग्जाम, यूपी पीसीएस के लेवल तक के एग्जाम्स में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप यूपी पीसीएस का एग्जाम ले लीजिए, आरओ एआरओ का एग्जाम हो, UP Lekhpal exam, UP police, UP SI, UP super TET, यानी कि यूपी की सभी भर्तियों में यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। फ्रेंड्स, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें। तो फ्रेंड्स, चलते हैं, शुरू करते हैं अपने टॉपिक को। यहाँ पर जो है पहला जिला दिया गया है अमरोहा। तो अमरोहा जो है वाद्य यंत्र ढोलक, वाद्य यंत्र यानी कि जो ढोलक होता है वो बजाने के लिए होता है, तो ये अमरोहा का जो है विशिष्ट उत्पाद है। आगे देखते हैं नेक्स्ट है अमेठी। अमेठी का जो विशिष्ट उत्पाद है वो है मूंज उत्पाद। फ्रेंड्स, मूंज जो होता है एक पौधा होता है, ये जो है जो खेत होते हैं तो खेत के पास जो है कभी कहीं कहीं किसी किसी क्षेत्र में जो है मूंज जो है पौधा उगाते हैं और कहीं कहीं इसका जो है इसकी खेती भी लोग करते हैं। तो इसकी जो मूंज होता है उसका पौधा होता है, तो उसके जो पत्तियां होती हैं वहाँ से पत्तियां जो होती हैं उनसे ही ये बनाए जाते हैं उत्पाद। तो यानी कि तरह तरह प्रकार की जो है डलिया है और जो जो बेड के टाइप के होते हैं तो वो सारे जो है मूंज से बनते हैं। और कुछ लोग जो है ये जो चारपाई होती है उसे भरने के लिए भी जो प्रोडक्ट यूज होता है वो मूंज से बनाया जाता है। तो अब आगे देखते हैं अलीगढ़। अलीगढ़ जो है ये ताले व हार्डवेयर के लिए जो है अलीगढ़ जो है विशिष्ट उत्पाद है। आगे है अंबेडकर नगर। अंबेडकर नगर का जो विशिष्ट उत्पाद है वो है वस्त्र उत्पाद। नेक्स्ट देखते हैं आगे है आगरा। आगरे का जो आगरा है, आगरा का विशिष्ट उत्पाद जो है यह है चमड़ा उत्पाद। चमड़ा उत्पाद जो है आगरा का विशिष्ट उत्पाद है। अब कुछ लोग ये कहने लगेंगे कि पेठा भी है, तो पेठा है लेकिन विशिष्ट उत्पाद जो एक सरकार गवर्नमेंट की नज़र में जो चीज़ें रखी गई हैं आपको वहाँ से देखना है कि गवर्नमेंट ने जो है क्या किसको दिया है, वितरित कैसे किया है, तो वो वहाँ से आपको चीज़ें याद करनी है, आपको अपनी मर्जी से याद नहीं करना है। नेक्स्ट है आजमगढ़। तो आजमगढ़ जो है काली मिट्टी कलाकृति, जो काली मिट्टी होती है उसकी जो कलाकृतियाँ बनाई जाती हैं उसके लिए आजमगढ़ को विशिष्ट उत्पाद के रूप में चुना गया है। आगे नेक्स्ट है इटावा। तो इटावा जो है ये वस्त्र उत्पाद के लिए चुना गया है, विशिष्ट उत्पाद है इटावा का। आगे देखते हैं प्रयागराज। तो प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद जो है मूंज उत्पाद, जो अभी बताया था, मून जो होता है पौधा होता है, उससे विभिन्न प्रकार की जो है चीज़ें बनाई जाती हैं, तो उसके लिए प्रयागराज को एक जिला एक उत्पाद योजना में शामिल किया गया है। आगे नेक्स्ट है उन्नाव। उन्नाव जो है यहाँ पर जरी जरदोज जरदोजी ये जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है एटा। एटा जो है इसमें घुंघरू और घंटी, ये एटा का जो है विशिष्ट उत्पाद है। आगे नेक्स्ट देखते हैं औरैया। तो औरैया जो है, औरैया का दूध प्रसंस्करण यानी कि ये शुद्ध देसी घी भी लिखा आपको मिल सकता है, तो शुद्ध देसी घी के लिए आपका औरैया जो है ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे नेक्स्ट है कन्नौज। कन्नौज जो है इसे इत्र नगरी के नाम से भी जाना जाता है, तो आप वहाँ से भी याद रख सकते हैं कन्नौज को इत्र नगरी, यानी कि जो खुशबुओं का शहर होता है, तो वहाँ पर जो है आप कन्नौज आंसर करेंगे। आगे नेक्स्ट है कानपुर नगर। तो कानपुर नगर अभी हमने आपको बताया था जब आगरा का आया था, तो आगरा का चमड़ा उत्पाद है और कानपुर के लिए भी चमड़ा उत्पाद है। आगे नेक्स्ट है कानपुर देहात। तो कानपुर देहात का जो है जस्ता बर्तन के लिए इसका जो है विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है कासगंज। कासगंज जो है आपका जरी जरदोजी के लिए जो है इसको विशिष्ट उत्पाद दिया गया है। नेक्स्ट है कुशीनगर। कुशीनगर का जो विशिष्ट उत्पाद है वो है केला रेशम उत्पाद। फ्रेंड्स यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं और ये चीज़ें आपको अगर अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर दें। फ्रेंड्स आगे नेक्स्ट देखते हैं कौशाम्बी। कौशाम्बी का जो एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत विशिष्ट उत्पाद है वो है खाद्य प्रसंस्करण और इसमें जो है केला रखा गया है। आगे नेक्स्ट है गाजियाबाद। तो गाजियाबाद जो है यांत्रिकी उत्पाद के लिए एक जिला एक उत्पाद योजना में जो है इसको विशिष्ट उत्पाद के रूप में चुना गया है। नेक्स्ट है गाजीपुर। तो गाजीपुर जो है जूट वाल हैंगिंग्स इसके लिए जो है विशिष्ट उत्पाद इसको दिया गया है। नेक्स्ट है गोरखपुर। तो गोरखपुर जो है इसे मिट्टी बर्तन जो टेराकोटा इसे जीआई टैग में भी शामिल किया गया था, तो ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे नेक्स्ट है गोंडा। तो गोंडा जो है खाद्य प्रसंस्करण यानी कि इसमें जो है जो खाने की जो है चीज़ें के लिए इसमें दाल प्रमुख रूप से रखा गया है, ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे नेक्स्ट है गौतम बुद्ध नगर। तो गौतम बुद्ध नगर जो है ये सिले सिलाई वस्त्र के लिए जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत। आगे नेक्स्ट है चित्रकूट। चित्रकूट जो है लकड़ी के खिलौने, लकड़ी के खिलौने के लिए इसको विशिष्ट उत्पाद के रूप में चुना गया है। आगे नेक्स्ट है चंदौली। तो चंदौली जो है ये जरी जरदोजी के लिए एक जिला एक उत्पाद योजना में शामिल किया गया है। नेक्स्ट है जालौन। तो जालौन में हस्त निर्मित कागज, ये इसका जो है एक जिला एक उत्पाद योजना का विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है जौनपुर। तो जौनपुर जो है ऊनी दरी के लिए एक जिला एक उत्पाद योजना में शामिल विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है झांसी। तो झांसी जो है सॉफ्ट खिलौने, सॉफ्ट खिलौने जो है झांसी का विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है देवरिया। देवरिया में जो है सजावटी उत्पाद के लिए ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे नेक्स्ट है पीलीभीत। तो पीलीभीत जो है ये बांसुरी, पीलीभीत में जो है बांसुरी सबसे अधिक बनती हैं। और फ्रेंड्स ये विशिष्ट उत्पाद उन्हीं को दिए गए हैं जिस जिले में जो चीज़ें ज़्यादा अच्छे स्तर पर, यानी कि जिनका प्रोडक्शन वहाँ पर ज़्यादा हो रहा है, तो उन्हीं जिलों को उनमें शामिल किया गया है। वही चीज़ें आपको दी गई हैं यहाँ पर। जो जो जिला है जिसमें जिस चीज़ के लिए ज़्यादा प्रोडक्शन किया जा रहा है पहले से, तो उसका वही एक जिला एक उत्पाद योजना में उसको वही दे दिया गया है। यानी कि आपके यहाँ ये चीज़ें हो तो रही हैं, तो आप इसको थोड़ा और अच्छे से बढ़ाइए ताकि जो है प्रत्येक जिला जो है अपने जो स्तर से अच्छा काम करेगा तो पूरी जो है यूपी को, जो यूपी की अर्थव्यवस्था है वो मजबूत होगी। तो इसके लिए ही ये योजना चलाई गई थी। आगे नेक्स्ट है प्रतापगढ़। तो प्रतापगढ़ जो है खाद्य प्रसंस्करण ये आंवला के लिए प्रसिद्ध है। और ये ये क्वेश्चन जो है आपके जो चकबंदी लेखपाल का एग्जाम हुआ था वहाँ पर भी पूछा गया था कि आंवला जो है कहाँ का विशिष्ट उत्पाद या कहाँ पर जो है ज़्यादा पाया जाता है, तो इसका प्रतापगढ़ आंसर सही है। तो आगे नेक्स्ट है फतेहपुर। तो ये बेडशीट के लिए जो है विशिष्ट उत्पाद इसको मिला है। आगे नेक्स्ट है फर्रुखाबाद। तो फर्रुखाबाद जो है ब्लॉक प्रिंटिंग के लिए जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है फिरोजाबाद। तो फिरोजाबाद जो है यहाँ पर कांच उत्पाद, यहाँ पर जो है कांच उत्पाद, जो कांच कांच की जो चीज़ें बनती हैं उसमें चूड़ियाँ हैं, गिलास हैं, तो जो भी कांच के प्रोडक्ट बनते हैं वो फिरोजाबाद में सबसे ज़्यादा बनते हैं। इसीलिए फिरोजाबाद को जो है एक जिला एक उत्पाद में विशिष्ट उत्पाद के रूप में कांच उत्पाद को दिया गया है। नेक्स्ट है फैजाबाद। तो फैजाबाद में जो है गुड़ के लिए फैजाबाद को विशिष्ट उत्पाद दिया गया है। नेक्स्ट है बदायूं। तो बदायूं जो है ये जरी जरदोजी जो है बदायूं का विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है बरेली। तो बरेली का जो विशिष्ट उत्पाद है वो आपका जरी जरदोजी ही है। नेक्स्ट है बलरामपुर। तो बलरामपुर का जो खाद्य प्रसंस्करण है ये दाल है। आगे नेक्स्ट है बलिया। तो बलिया जो है बिंदी, बलिया बिंदी, तो आप जो है बलिया को आसानी से यहाँ पर याद रख कर लेना, बलिया बिंदी यानी कि बा इसमें भी आ रहा है, बा बलिया बिंदी, तो ये आपको आसानी से याद हो जाएगा। और आगे नेक्स्ट है बस्ती। तो बस्ती जो है यहाँ पर काष्ठ शिल्प, यानी कि जो लकड़ी वुड से जो चीज़ें बनती हैं तो उसके लिए जो है बस्ती को विशिष्ट उत्पाद मिला है। नेक्स्ट है बहराइच। तो बहराइच जो है यहाँ पर गेहूँ डंठल की कलाकृतियाँ, जो गेहूँ होता है वो गेहूँ पूरी तरह से सूखने से पहले गेहूँ जो गेहूँ निकाला जाता है, तो उसका डंठल से जो विभिन्न प्रकार की कलाकृतियाँ बनाई जाती हैं, इसके लिए बहराइच को विशिष्ट उत्पाद दिया गया है। नेक्स्ट है बागपत। बागपत जो है घरेलू सजावटी सामान के लिए इसे विशिष्ट उत्पाद प्राप्त है। नेक्स्ट है बाराबंकी। बाराबंकी जो है इसे हथकरघा के रूप में जो है विशिष्ट उत्पाद प्राप्त है। नेक्स्ट है बांदा। बांदा जो है सजर पत्थर शिल्प के लिए विशिष्ट उत्पाद मिला है। नेक्स्ट है बिजनौर। तो बिजनौर जो है काष्ठ शिल्प के लिए जो है इसे विशिष्ट उत्पाद के रूप में मिला है। नेक्स्ट है बुलंदशहर। तो बुलंदशहर जो है इसे चीनी मिट्टी बर्तन जो है इसका विशिष्ट उत्पाद जो है बुलंदशहर का है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो है आपका जिला है वो है मऊ। मऊ जिला है जो है यहाँ पर वस्त्र उत्पाद, मऊ जिला जो है यहाँ पर वस्त्र उत्पाद का सब वस्त्र का सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, इसीलिए इसका विशेष उत्पाद जो है वस्त्र है। नेक्स्ट है मथुरा। मथुरा में जो है स्वच्छता संबंधी उपकरण जो है इनका जो है उत्पादन जो है अच्छे लेवल पर हो रहा है, तो इसीलिए इसका विशिष्ट उत्पाद जो है स्वच्छता संबंधी उपकरण है। नेक्स्ट है महाराजगंज। महाराजगंज जो है ये फर्नीचर के लिए जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है महोबा। तो महोबा का जो है विशिष्ट उत्पाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, महोबा। तो गौरा पत्थर शिल्प के लिए महोबा जाना जाता है। नेक्स्ट है मिर्जापुर। मिर्जापुर जो है कालीन के लिए, मिर्जापुर जो है यहाँ की कालीन जो है सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। आगे नेक्स्ट है मुजफ्फरनगर। तो मुजफ्फरनगर जो है गुड़ के लिए जो है ये प्रसिद्ध है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो आपका है मुरादाबाद। तो मुरादाबाद को आप देख सकते हैं, मुरादाबाद आपका जो है धातु शिल्प के लिए जो है मुरादाबाद को विशिष्ट उत्पाद दिया गया है। आगे नेक्स्ट है मेरठ। तो मेरठ में जो खेल के सामान होते हैं, जो खेल होते हैं बैट वगैरह जो है वो मेरठ के सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध होते हैं। तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा इनका जो है उत्पादन भी होता है, इसीलिए इसीलिए उस ज़िले को विशिष्ट उत्पाद के रूप में ये दिया गया है। आगे नेक्स्ट है मैनपुरी। तो मैनपुरी में जो है तारकसी कला जो है ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है रामपुर। तो रामपुर का जो विशिष्ट उत्पाद है ये पैच वर्क जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो आपका जिला है वो है रायबरेली। तो रायबरेली जो है काष्ठ शिल्प के लिए जो है प्रसिद्ध है। आगे है नेक्स्ट जो लखनऊ। लखनऊ जो है चिकनकारी। ये चिकनकारी का मतलब जो है जो कपड़े होते हैं उस पर जो है वाइट धागे से या जो रेशम टाइप का धागा होता है उससे एक महीन जो कढ़ाई की जाती है उसे ही चिकनकारी कहते हैं। तो इसके लिए लखनऊ आपका प्रसिद्ध है और इसके साथ साथ यहाँ पर जरी जरदोजी का भी काम होता है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट जो आपका है लखीमपुर खीरी। तो लखीमपुर खीरी जो है ये जनजातीय शिल्प के लिए जो है प्रसिद्ध है। आगे नेक्स्ट है ललितपुर। तो ललितपुर जो है ये जो है आपका जरी सिल्क साड़ी के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है वाराणसी। तो वाराणसी जो है ये रेशम उत्पाद के लिए जो है प्रसिद्ध है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है शामली। शामली जो है ये रिम एवं धुरा, जो रिम धुरा होता है ये साइकिल का जो है जो प्रोडक्ट होते हैं इसके लिए शामली प्रसिद्ध है। आगे है शाहजहांपुर। तो शाहजहांपुर में जो है जरी जरदोजी का काम जो है अच्छे लेवल पर होता है, इसलिए यह इसका जो है विशिष्ट उत्पाद जो है जरी जरदोजी है। आगे है श्रावस्ती। श्रावस्ती जो है यहाँ जनजातीय शिल्प जो है ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। आगे है संभल। तो संभल जो है सींग एवं अस्थि उत्पाद के लिए, जो सींग होते हैं, जो जानवर होते हैं उनके सींग से जो और जो अस्थियाँ होती हैं उनसे जो चीज़ें बनाई जाती हैं तरह तरह की, तो उसके लिए आपका संभल, संभल सींग एवं अस्थि उत्पाद। तो आप थोड़ा सेंस लगा के भी इसे याद रख सकते हैं। यदि आप जो है पचहत्तर जिले हैं, पचहत्तर जिले में आपको लगभग लगभग यदि पैंतीस जो है क्लियर याद हैं और उसके बाद जो है आपने सारी प्रैक्टिस की है, तो आप फिर भी यदि जो है कॉमन सेंस से कर देंगे तब की आपका आंसर सही हो जाएगा। लगभग पैंतीस चालीस जिले तो ऐसे होने चाहिए जो आपको बिल्कुल करेक्ट याद होने चाहिए, तो आपका कहीं से भी क्वेश्चन आ जाए आप कर लोगे, क्योंकि बाकी की भी आपने रिवीजन जो है कभी-कभी की है और कुछ चीज़ें जो है आपको बिल्कुल ही क्लियर है, तो आपका हो जाएगा, क्वेश्चन गलत नहीं होगा। नेक्स्ट है सहारनपुर। सहारनपुर जो है ये काष्ठ शिल्प के लिए जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है सिद्धार्थ नगर। सो सिद्धार्थ नगर जो है खाद्य प्रसंस्करण, इसमें काला नमक चावल जो है ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है सीतापुर। तो सीतापुर जो है ये दरी का, दरी जो है ये जो बिस्तर होते हैं उसमें जो पतली सी जो बुन के दरी बनाई जाती है वो वाली दरी जो है यहाँ पर इसका जो है विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है सुल्तानपुर। तो सुल्तानपुर मूंज उत्पाद के लिए जो है इसका विशिष्ट उत्पाद है। मूंज अभी बताया था, ये मूंज एक पौधा होता है तो उसी से जो है ये बनते हैं। नेक्स्ट है सोनभद्र। तो सोनभद्र की जो है कालीन है फेमस है। आगे है संत कबीर नगर। तो संत कबीर नगर में जो है पीतल के बर्तन जो है बनते हैं, ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है संत रविदास नगर। तो यहाँ पर जो है कालीन जो है विशिष्ट विशेष तौर पर बनाई जाती हैं, तो ये इसका विशिष्ट उत्पाद है। नेक्स्ट है हमीरपुर। तो हमीरपुर जो है ये जूती, जो जूती बनती है वो हमीरपुर की सबसे ज़्यादा जो है प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है हरदोई। हरदोई जो है हथकरघा के लिए जो है विशिष्ट जो है हथकरघा के लिए विशिष्ट उत्पाद इसको दिया गया है। नेक्स्ट है हाथरस। हाथरस जो है हींग प्रसंस्करण, यानी कि जो हींग जो बनती है, हींग जो खाई जाती है, ये इसके लिए प्रोडक्शन के लिए जो हाथरस है इसे विशिष्ट उत्पाद दिया गया है। नेक्स्ट है हापुड़। हापुड़ जो है ये घरेलू सजावटी सामान के लिए जो है हापुड़ को विशिष्ट उत्पाद के रूप में एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत चुना गया है। इस प्रकार फ्रेंड्स ये सारे जिले जो हैं यूपी के, इनका एक जिला एक उत्पाद में किसको कौन सा विशिष्ट उत्पाद दिया गया है वो सारे यहाँ पर आपको दे दी गए हैं। फ्रेंड्स यदि आप वीडियो को दो बार अच्छे से देखेंगे तो आपको ये सारे जो है जिला और उनके उत्पाद याद हो जाएंगे और यहाँ से लगभग जो है दो नंबर के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आने ही आने होते हैं। कोई भी एग्जाम आप ले लीजिए, यूपी लेवल का कोई भी एग्जाम होगा, यूपी का VDO का जो री एग्जाम होने वाला है, यूपी LEKHPAL का एग्जाम होने वाला है, यूपी एस एस आई का एग्जाम जो अभी हुआ था, यूपी पुलिस का एग्जाम जो आने वाला है, इसके साथ साथ यूपी पुल-, यूपी पीसीएस है और RO ARO, सभी में यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को जरूर देखें और वीडियो को हो सके तो कुछ लोगों तक शेयर भी कर दिया करें। फ्रेंड्स इसके साथ ही हम जो है यूपी लेवल के और भी वीडियो ला-, लाएंगे। तो फ्रेंड्स आप सभी के लिए आज का ये वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।